आपने अक्सर देखा होगा कि जब किसी छोटे बच्चे की तबीयत खराब होती है तो डॉक्टर अक्सर उसे ORS का घोल प्रिस्क्राइब करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि ORS की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी विश्व प्रसिद्ध डॉक्टर Dr. Dilip Mahalanabis ने। हाल ही में Dr. Dilip Mahalanabis की मृत्यु हो गई है और आज इस वीडियो में हम उनकी खोज और उनसे संबंधित तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर पर बात करेंगे, इस पूरे विषय को समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही डॉक्टर महालनोबिस के विषय में भी कुछ बुनियादी बातें जानेंगे, उनके इतिहास को समझने की कोशिश करेंगे, उनके वर्तमान पर बात करेंगे। इसके अलावा ORS की खोज किस तरह से की गई थी, उसका पूरा प्रोसेस क्या था, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे, किस पृष्ठभूमि में उसकी खोज की गई थी उस पर भी बात करेंगे और साथ ही ये खोज इतनी महत्वपूर्ण क्यों है इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा कालरा या हैजा के विषय में भी कुछ बुनियादी बातें जानने की कोशिश करेंगे और अंत में एक प्रश्न पर भी बात करेंगे। प्रश्न प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। आज का जो हमारा पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से संबंधित है और आप इसे सामाजिक न्याय, स्वास्थ्य और बच्चों से संबंधित मुद्दे जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की हमारी न्यूज़ देख लेते हैं। आज की हमारी जो खबर है वो इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। हमारी खबर है Dr. Dilip Mahalanobis passes away, how he came up with ORS which revolutionised the diarrhoea treatment. यानी हाल ही में डॉक्टर महालनोबिस की मृत्यु हो गई है और ये वही व्यक्ति थे जिन्होंने भारत में ORS की खोज की थी। इनकी खोज ने किस तरह से डायरिया के ट्रीटमेंट को रेवोल्यूशनाइज्ड किया, इसको लेकर इस पूरी विषय में, इस पूरी खबर में बात की गई है। कैसे उनकी जो खोज थी वो इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों थी, उसको समझने की कोशिश की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले डॉक्टर महालनोबिस के विषय में कुछ बुनियादी बातें जान लेते हैं। तो डॉक्टर महालनोबिस का जन्म साल 1934 में कलकत्ता में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा कलकत्ता से प्राप्त की और मेडिकल की पढ़ाई भी उन्होंने कलकत्ता के कलकत्ता मेडिकल कॉलेज से ही की। उन्होंने साल उन्नीस सौ अट्ठावन में कलकत्ता मेडिकल कॉलेज से मेडिकल विषय में ही, चिकित्सा विषय में ही स्नातक की डिग्री प्राप्त की और इसके बाद वो इसी कॉलेज में, इसी मेडिकल कॉलेज में, इसी मेडिकल कॉलेज के बाल रोग विभाग में बतौर एक इंटर्न, बतौर एक ट्रेनी के तौर पर, एक प्रशिक्षु के तौर पर काम करने लगे। इसके बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा 1950 के दशक में ब्रिटिश राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा नाम से एक सर्विस का गठन किया गया और इसी सर्विस में चुने गए डॉक्टर महालनोबिस और इसी सर्विस में चुने जाने की वजह से डॉक्टर महालनोबिस को इंग्लैंड में पढ़ने का अवसर प्राप्त हुआ और उन्होंने इंग्लैंड में चिकित्सा विषय का अध्ययन शुरू किया और इसके बाद वो जल्द ही लंदन के क्वींस एलिजाबेथ अस्पताल के रजिस्ट्रार के तौर पर चुने गए। और यहाँ पर विशेष बात ये थी कि वो इस, इस पूरे अस्पताल के रजिस्ट्रार के तौर पर चुने जाने वाले पहले व्यक्ति थे, वो पहले भारतीय व्यक्ति थे जो इस पूरे अस्पताल के रजिस्ट्रार के तौर पर चुने गए थे। इसके बाद वो 1960 के दशक में वापस भारत लौट आए और भारत में आकर उन्होंने कलकत्ता के ही John Hopkins University International Centre for Medical Research and Training में शामिल हो गए। वो इस सेंटर में शामिल हो गए और यहाँ पर रहकर उन्होंने मौखिक पुनर्जलीकरण चिकित्सा पर शोध किया। मौखिक पुनर्जलीकरण चिकित्सा यानी ओरल रिहाइड्रेशन ट्रीटमेंट, यही ट्रीटमेंट आगे चलकर ORS को जन्म देता है। इसी ट्रीटमेंट की वजह से, इसी शोध की वजह से आगे चलकर ORS घोल का जन्म होता है। वो कैसे होता है उस पर हम आगे बात करेंगे। फिलहाल ये जान लेना जरूरी है कि भारत की आज़ादी के बाद वो भारत वापस लौट आए और उन्होंने भारत में आकर इस पूरे विषय पर खोज करना शुरू किया, रिसर्च करना शुरू किया। इसके अलावा वो WHO विश्व स्वास्थ्य संगठन के तमाम विभागों के साथ भी जुड़े रहे, उसकी तमाम परियोजनाओं पर भी उन्होंने काम किया और इनके काम को देखते हुए इन्हें साल 2002 में पॉलिन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। पॉलिन पुरस्कार अमेरिका के कोलंबिया और कॉर्नेल विश्वविद्यालय द्वारा प्रदान किया जाता है। और यहाँ विशेष बात यह है कि ये जो पॉलिन पुरस्कार है, ये पुरस्कार बाल रोग के मामले में नोबेल पुरस्कार माना जाता है। यानी इतना महत्वपूर्ण पुरस्कार है कि इस पुरस्कार को बाल रोग का नोबेल पुरस्कार माना जाता है। तो जाहिर तौर पर इनकी खोज बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रही होगी और इसी वजह से इन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया गया था। अब आगे बढ़ते हैं और किस तरह से ORS घोल की खोज हुई थी उस विषय पर बात कर लेते हैं। तो हम जानते हैं कि साल 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध लड़ा गया था और ये वही युद्ध था जिसकी वजह से एक नए देश का जन्म हुआ, जिस नए देश को आज हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। इस पूरे युद्ध के दौरान पूर्वी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश के लाखों लोग भारत में आ रहे थे, क्योंकि उस, उस जो, जो पूर्वी पाकिस्तान था वहां पर पश्चिमी पाकिस्तान की सेना द्वारा अत्याचार किए जा रहे थे और इन्हीं अत्याचारों से बचने के लिए पूर्वी पाकिस्तान के तमाम लोग भारत में आ रहे थे। अब स्थिति को ध्यान में रखते हुए हम देख सकते हैं कि जब किसी क्षेत्र में अचानक से जनसंख्या बढ़ने लगती है तो जाहिर तौर पर उस पूरे क्षेत्र में स्वच्छ पेयजल और स्वच्छता संबंधी समस्याएं भी खड़ी होने लगती हैं। और यही कुछ स्थिति इन तमाम शरणार्थी कैंपों में भी देखने को मिली। जब यहाँ पर पूर्वी पाकिस्तान के लो, जो लोग थे वो एक साथ बड़ी संख्या में आने लगे तो इन क्षेत्रों में डायरिया और हैजा संबंधी रोग जो थे वो तेजी से बढ़ने लगे। डायरिया और हैजा संबंधी जो कालरा रोग था उसमें तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिलने लगी। और ऐसे ही एक शरणार्थी कैंप में मौजूद थे डॉक्टर महालनोबिस और उनकी टीम। उनकी टीम इसी तरह के एक शरणार्थी कैंप में मौजूद थी, यानी डॉक्टर महालनोबिस उस समय 1971 के एक युद्ध में, जो युद्ध भारत पाकिस्तान के बीच हुआ था, इस युद्ध में जो शरणार्थी कैंप थे उनमें अपनी सेवाएं दे रहे थे। अब हम जानते हैं कि जो शरणार्थी कैंप होते हैं, ये शरणार्थी कैंप युद्धग्रस्त क्षेत्रों में मौजूद होते हैं, यानी ऐसे क्षेत्रों में मौजूद होते हैं जहां अभी भी लड़ाई जारी है, जहां अभी भी दो देशों की सेनाओं द्वारा लड़ा जा रहा है। तो ऐसी स्थिति को ध्यान में रखते हुए इस पूरे क्षेत्र में उस समय जो उपचार प्रचलित था, कालरा के लिए जो उपचार प्रचलित था, हैजा के लिए जो उपचार प्रचलित था या डायरिया के लिए जो उपचार प्रचलित था, इन उपचारों के लिए संसाधन जुटाना काफी ज्यादा मुश्किल था, काफी ज्यादा चुनौतीपूर्ण था। और उस समय जो उपचार प्रचलित था, उस समय उस समय इन तमाम बीमारियों के, इन तमाम रोगों के उपचार के लिए इंट्रावेनस फ्लूइड का इस्तेमाल किया जाता था। ये एक तरल पदार्थ होता था जिसे हमारी नसों में हम तमाम इंजेक्शंस के जरिए हमारी नसों में पहुंचाया जाता था, ह्यूमन बॉडी में पहुंचाया जाता था और इसके माध्यम से हमारे शरीर में पानी पहुंचाया जाता था, यानी ये एक तरल पदार्थ पहुंचाया जाता था ताकि हमारे शरीर को रिहाइड्रेट किया जा सके। लेकिन ये जो पूरा प्रोसेस था ये बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस था और बहुत ज़्यादा महंगा प्रोसेस भी था, बिल्कुल भी कॉस्ट इफेक्टिव नहीं था। इस पूरे प्रोसेस के दौरान बहुत ज़्यादा फ्लूइड की ज़रूरत पड़ती थी, बहुत ज़्यादा तरल पदार्थ की ज़रूरत पड़ती थी। इसके अलावा इस प्रोसेस को पूरा करने के लिए बहुत अधिक प्रशिक्षित डॉक्टर्स की भी ज़रूरत पड़ती थी, बहुत ट्रेंड डॉक्टर चाहिए होते थे, लेकिन युद्ध क्षेत्र में ऐसे ट्रेंड डॉक्टर्स को लाना काफ़ी मुश्किल होता था। तो इस तरह इस पूरे क्षेत्र में, इस पूरी स्थिति में डायरिया और हैजा के मामलों में और ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलती है। डायरिया और हैजा के मामले और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लगते हैं क्योंकि एक तो फ्लूइड मौजूद नहीं है, उसके अलावा डॉक्टर्स भी मौजूद नहीं है जो उस फ्लूइड को लोगों तक पहुंचा सकें, उसका सही ढंग से लोगों का ट्रीटमेंट कर सकें। इसी स्थिति को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर महालनोबिस ने उनका जो पुराना शोध था, उनको पुराने शोध के आधार पर उन्हें ये पता था कि यदि नमक और चीनी के घोल को एक साथ क्लीन वाटर में मिला दिया जाए तो इसकी वजह से एक ऐसा घोल तैयार होगा, एक ऐसा संयोजन तैयार होगा जो कि जल अवशोषण संबंधी हमारे शरीर की जो क्षमता है उस क्षमता में बढ़ोतरी करेगा। यानी यदि इस तरह के घोल को प्रयोग किया जाता है तो इसकी वजह से पानी को ऑब्जर्व करने की हमारी बॉडी की जो कैपेसिटी है उस कैपेसिटी में कुछ हद तक बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। और इसी शोध का उपयोग करते हुए उसी शोध के आधार पर उन्होंने और उनकी टीम ने पानी और नमक को एक साथ ग्लूकोज में मिलाना शुरू कर दिया, एक साथ इनको मिलाना शुरू कर दिया और इसकी वजह से व्यापक स्तर पर ये ग्लूकोज बनाया गया, ये ORS बनाया गया और लोगों के बीच वितरित किया गया और इसकी वजह से उस क्षेत्र में हजारों लोगों की जान बचाई थी। और इस वजह से उस क्षेत्र में जो कालरा और हैजा के मामले थे, जो फिर डायरिया के मामले थे, उन मामलों में काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिली थी। एक रिपोर्ट ये बताती है कि जिस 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 कैंप में ये ट्रीटमेंट उपयोग किया गया था उस उस कैंप में जो कालरा और हैजा के मामले थे वो केवल तीन परसेंट थे, जबकि अन्य कैंप्स में जो अन्य शरणार्थी कैंप थे वहां पर जो मामले थे वो तीस से चालीस परसेंट के आसपास थे। यानी जाहिर तौर पर ये जो पूरा ट्रीटमेंट था, ये पूरा ट्रीटमेंट काफ़ी ज़्यादा उपयोगी साबित हुआ था। तो इस तरह से डॉक्टर महालनोबिस ने ORS घोल की खोज की थी। अब यहाँ सवाल उठता है कि आखिर ये खोज इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है, ये खोज इतनी ज़्यादा ज़रूरी क्यों है, इस पर बात कर लेते हैं। तो ORS की फुल फॉर्म होती है oral rehydration solution, जिसे मुख्य तौर पर हम सूखे नमक और चीनी के एक विशेष संयोजन के तौर पर देख सकते हैं, जिन्हें मुख्य तौर पर स्वच्छ पानी में मिलाकर प्रयोग किया जाता है। तो एक तरह का संयोजन होता है, मिक्सचर होता है, जिसे स्वच्छ पानी में मिलाकर प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पर यह जान लेना ज़रूरी है कि मूल तौर पर अब तो इस पूरे ORS के घोल में कई तरह के एलिमेंट्स प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन मूल तौर पर जब ये विकसित हुआ था तो इस पूरे इस पूरे घोल में, इस पूरे मिक्सचर में केवल नमक और चीनी का ही प्रयोग किया गया था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये नमक और चीनी का एक विशेष मिक्सचर होता है, एक विशेष संयोजन होता है, जिसे में पानी में मिलाकर प्रयोग किया जाता है। और ये जो मिक्सचर होता है, जो ये पूरा सोल्यूशन है, इस पूरे सोल्यूशन को डायरिया और हैजा जैसी बीमारियों को ठीक करने के लिए, कालरा जैसी बीमारियों को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी माना जाता है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। और ये पूरा जो समाधान है, ये समाधान बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी है, लागत प्रभावी भी है, क्योंकि इसे आसानी से विकसित किया जा सकता है, कोई भी व्यक्ति इसे अपने घर पर भी बना सकता है और इसी वजह से इस पूरे सोल्यूशन को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। क्यों महत्वपूर्ण माना जाता है, इसके अलावा एक अन्य कारण भी है। कारण ये है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के आंकड़े बताते हैं कि दुनिया भर में डायरिया पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में मौत का दूसरा सबसे बड़ा कारण है। यानी दुनिया भर में पाँच साल से कम उम्र के जितने भी बच्चों की मौत होती है, उसके उन मौतों में दूसरा सबसे बड़ा कारण डायरिया है। तो जाहिर तौर पर डायरिया एक बहुत ही गंभीर, एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है और ऐसी बीमारी को रोकने के लिए ये जो ORS का घोल विकसित किया गया है, ये काफ़ी ज़्यादा उपयोगी साबित हो सकता है। इसके अलावा हैजा भी दुनिया भर में एक बहुत ही ज़्यादा व्यापक स्तर पर एक मौजूद एक रोग है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के ही आंकड़े बताते हैं कि हर साल हैजा के एक दशमलव तीन से चार मिलियन मामले देखने को मिलते हैं और इनमें से हर साल दुनिया भर में इक्कीस हज़ार से एक लाख तैंतालीस हज़ार लोगों की मौत हो जाती है। तो जाहिर तौर पर ये आंकड़े भी, जो कालरा का रोग है वो रोग भी बहुत ज़्यादा गंभीर है और यदि इस रोग की समय रहते इलाज नहीं किया जाता है, इस रोग का समय रहते उपचार नहीं किया जाता है, तो कुछ ही घंटों में व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। कुछ ही घंटों के भीतर एक व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है यदि उसका इलाज नहीं किया जाता है। इसके अलावा इन दोनों ही रोगों में, कालरा और डायरिया दोनों ही रोगों में एक हमें डिहाइड्रेशन का एलिमेंट भी देखने को मिलता है। डिहाइड्रेशन दोनों ही रोगों में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। डिहाइड्रेशन की बात करें तो मोटे-मोटे तौर पर डिहाइड्रेशन का मतलब होगा कि जब हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाती है, हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा पानी की जितनी ज़रूरत होती है, यदि हमारे शरीर को उतना पानी नहीं मिल पाता है और हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा पानी हमारे शरीर से बाहर चला जाता है, तो ऐसी स्थिति को डिहाइड्रेशन कहा जाता है। और ORS का घोल डिहाइड्रेशन से निपटने में बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होता है, क्योंकि ये हमारे शरीर की वाटर ऑब्जर्व करने की जो क्षमता है, जो कैपेसिटी है, उसे बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इस रोग को कुछ हद तक इस ORS के घोल के माध्यम से रोका जा सकता है, इससे निपटा जा सकता है। और इसी स्थिति को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार द्वारा हर साल 29 जुलाई को ORS दिवस के तौर पर मनाया जाता है। ये विशेष साबित हो सकता है, 29 जुलाई को ORS दिवस के तौर पर मनाया जाता है भारत सरकार द्वारा। तो ये खोज इतनी महत्वपूर्ण क्यों है उस पर बात की। अब अंत में हम कालरा या फिर जो हैजा है उससे संबंधित कुछ बुनियादी बातें जान लेते हैं। तो कालरा मुख्य तौर पर एक जानलेवा संक्रामक रोग है, यानी मुख्य तौर पर एक बहुत ज़्यादा संक्रामक रोग है जो कि सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए एक बड़ा खतरा पैदा कर सकता है। अब सवाल उठता है कि ये जो पूरा रोग है ये पैदा कैसे होता है, ये आता कैसे है? तो ये रोग मुख्य तौर पर विब्रो कैलोरी नाम से, नाम के एक जीवाणु की वजह से होता है। ये जो जीवाणु है ये हमारे इंटेस्टाइन, हमारी आंत में संक्रमण करता है, वहां पर इन्फेक्शन फैलाता है, जिसकी वजह से हमारा शरीर प्रभावित होता है और इसमें हमें डिहाइड्रेशन देखने को मिलता है। और इस पूरे रोग को हम अक्यूट डायरिया के तौर पर भी देख सकते हैं, तीव्र डायरिया के तौर पर भी देख सकते हैं, क्योंकि इसमें डायरिया सबसे प्रमुख सिम्टम देखने को मिलता है। इसके अलावा ये रोग अक्सर इसके जो मामले देखने को मिलते हैं, जो संक्रमण के मामले होते हैं, वो बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं होते हैं, केवल हल्के होते हैं। लेकिन कुछ मामले ऐसे होते हैं, कुछ मामलों में ऐसी स्थितियां देखने को मिलती हैं जो कि बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाते हैं और ऐसे मामलों में हमें व्यक्ति की मौत भी देखने को मिल सकती है। अब इस तरह के रोग का प्रसार कैसे होता है, इसका संचरण कैसे होता है, उसकी बात करें तो इसका प्रसार मुख्य तौर पर हैजा के जीवाणु से दूषित पानी या फिर दूषित भोजन की वजह से होता है। यानी यदि आप किसी ऐसे भोजन का सेवन करते हैं जिसमें हैजा के जो जीवाणु है वो मौजूद हैं, या फिर किसी ऐसे पानी को पीते हैं जिसमें ये जीवाणु मौजूद हैं विब्रो कैलोरी, तो इसकी वजह से आपको हैजा हो सकता है। इसके अलावा सीवेज और पीने के पानी के अपर्याप्त उपचार की वजह से भी इस रोग का तेजी से प्रसार होता है। यानी यदि कोई व्यक्ति ऐसा पानी पीता है जो कि ट्रीट, जिसका ट्रीटमेंट नहीं हुआ है, जिसको अभी तक ट्रीट नहीं किया गया है, तो इसकी वजह से भी जो कालरा रोग है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल सकता है। तो ये तो कालरा रोग की बात हुई। अब अंत में एक प्रश्न की बात कर लेते हैं। प्रश्न जो है वो प्रीलिम्स का है और आप इस वीडियो में जिन तथ्यों पर चर्चा की गई है यदि आपको याद है तो आसानी से आप इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। हमारा सवाल है कि भारत में हर साल ORS दिवस का आयोजन कब किया जाता है? हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए 27 जुलाई, ऑप्शन बी 28 जुलाई, ऑप्शन सी 29 जुलाई, ऑप्शन डी 30 जुलाई। आप कमेंट बॉक्स में इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। इसके अलावा आपके लिए एक विशेष सूचना ये भी है कि दृष्टि संस्थान द्वारा ऑनलाइन माध्यम से जो कोर्स चलाए जा रहे हैं, जो पेनड्राइव कोर्स चलाए जा रहे हैं, उन कोर्स में दिवाली के अवसर पर 20% की छूट दी जा रही है। आप इस छूट का लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे जो डिस्क्रिप्शन में है वहाँ पर आप इससे संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।